जय माता रानी दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Radha Krishna Official में। उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि कौन से ऐसे पांच गुण हैं जो हर आदमी में होना चाहिए। अगर ये पांच गुण किसी भी व्यक्ति में है तो उसके पास में सदैव लक्ष्मी रहती है। लेकिन अगर ये पांच गुण अगर किसी में नहीं है तो देख लीजिएगा उसके घर में लक्ष्मी कभी भी वास नहीं करती है, उसके घर में हमेशा दरिद्रता का वास होता है। तो आप लोग इस वीडियो से जानेंगे कि क्या आपके पास में ये पांच गुण है, तब तो आपके पास में पक्का लक्ष्मी रहती होगी। तो चलिए इसी के ऊपर आज का मेरा वीडियो है, तो वीडियो के लास्ट तक आप लोग बने रहिएगा, आप लोगों को संपूर्ण जानकारी मिलेगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हूँ और जान लेते हैं सभी महत्वपूर्ण बातें। तो सबसे पहला जो गुण है जो हर व्यक्ति में होना चाहिए वो है मेहनत। अगर आप मेहनत करते हैं तो आपके पास में पक्का लक्ष्मी हमेशा रहती होगी। अगर आप कर्म नहीं करेंगे तो भगवान हमें कहाँ से धन दे देंगे। भगवान भी तो देखते हैं ना कि हम कर्म कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, उसी हिसाब से भगवान हमें धन देंगे। क्योंकि हम मेहनत तो करते नहीं हैं, सारे दिन इधर उधर बैठ के हम अपना टाइम पास कर लेते हैं, तो फिर लक्ष्मी हमारे पास में कहाँ से आएगी। मेहनत ही नहीं करेंगे, कर्म ही नहीं करेंगे तो कहाँ से आएगी। तो इसलिए हमें कर्म ज़रूर करना चाहिए। अब लोग बोलेंगे कि मजदूर तो सबसे ज़्यादा मेहनत करता है, फिर भी वो गरीब ही रहता है। तो देखिए, भगवान भी कभी-कभी परीक्षा लेते हैं, उसके पास भी आज नहीं तो कल अगर उसका कर्म अगर अच्छा है, अगर वह मेहनत ईमानदारी से कर रहा है तो उसके पास भी आज नहीं तो कल भगवान ज़रूर धन देंगे। लेकिन अगर वो ईमानदारी से ना करके बेईमानी से अगर वो कार्य कर रहा है तो भगवान कभी भी नहीं देंगे। और बहुत सारे लोग बोलेंगे कि मैं तो ईमानदारी से कर रहा हूँ लेकिन फिर भी मेरे पास में लक्ष्मी नहीं रह रही है। तो देखिए, कुछ चीज़ें जो होती है, कुछ परेशानियाँ होती है, वो हमें पिछले जन्म का भी इस जन्म में भुगतना पड़ता है। इसलिए अगर आप मेहनत भी कर रहे हैं, अगर आप सक्सेस भी नहीं हो रहे हैं, तो हमें समझ लेना चाहिए कि ये मेरे पिछले जन्म का कर्म है। तो पहला नियम यह है, ठीक है। दूसरा नियम है, जो व्यक्ति ईमानदार है, ईमानदारी से अपना काम कर रहा है, ईमानदारी से अपना पैसा कमा रहा है, ईमानदारी पे है, तो उसके पास में लक्ष्मी हमेशा रहती है। लेकिन आजकल के लोग जो है वो समझते हैं कि नहीं, आजकल के लोग चुगली करते हैं या किसी का भी बुराई कर देते हैं, किसी के एक दूसरे में लड़ा देते हैं और उसी में अपना आनंद लेते हैं। तो समझते हैं कि वैसे लोग आगे बढ़ रहे हैं। तो देखिए, आज तो आगे बढ़ लेंगे, उसके पास में धन है, लेकिन जो ईमानदारी से चल रहा है उसके पास में नहीं है। लेकिन जो ईमानदारी से चल रहा है उसके पास में एक ना एक दिन लक्ष्मी ज़रूर आएगी। लेकिन जो बेईमानी के रास्ते पे चल रहा है वो तो आज तो ठीक है, आज तो चल रहा है, लेकिन आज नहीं तो कल उसका मतलब वो सारा नाश तो हो ही जाएगा, उसकी नैया तो डूब ही जाएगी। इसलिए ईमानदारी से खाए, ईमानदारी से रहे, ईमानदार बने, ना कि हमें बेईमान बनना है। क्योंकि बहुत सारे लोग कहते हैं कि ईमानदारी के रास्ते पे चलने वाले के पास में पैसा नहीं रहता है, तो जो और जो बेईमानी करते हैं उनके पास में पैसा रहता है, तो वो लोग आगे भी बढ़ रहे हैं। तो देखिए ये बिल्कुल गलत है। जो ईमानदारी पर है उसके पास में आज नहीं कल नहीं लेकिन परसों जरूर आएगी, और उसके वो आगे भी बढ़ेगा, ठीक है।
लक्ष्मी भी आएगी कल होके
भले वो धीरे धीरे ही बढ़ेगा, थोड़ा लेट से ही बढ़ेगा, लेकिन वो आगे बढ़ेगा। लेकिन जो लोग बेईमानी करते हैं, चोरी करते हैं या दूसरे का लूट लेते हैं, तो आज तो अमीर है, लेकिन कल जब भगवान का डंडा पड़ेगा तो क्या होगा? क्योंकि भगवान के पास में हर किसी का लेखा जोखा रहता है। इसलिए ईमानदारी पे रहें, बेईमानी ना करें, ठीक है। अगर आप ईमानदारी से हैं तो आप एक ना एक दिन आपकी नैया ज़रूर निकल जाएगी। लेकिन जो लोग बेईमानी पर है उसकी नैया एक ना एक दिन ज़रूर डूब जाएगी। इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा कि जो जितना ही तेज़ी से आगे बढ़ता है वो उतना ही मतलब जल्दी नीचे भी गिरता है, लेकिन जो धीरे धीरे आगे बढ़ता है वो बहुत आगे तक जाता है। तो इस बात का हमें ध्यान रखना है कि कभी हमें बेईमानी नहीं करनी है, हमें ईमानदारी के रास्ते पे चलनी है। अब चलिए तीसरा नियम जान लेते हैं। तो देखिए, जो लोग कमाई का अपने कुछ हिस्सा दान करते हैं उनके पास में लक्ष्मी हमेशा रहती है। ये नहीं कि हमारे पास में तो बहुत सारे धन हैं, आप दान उपदान पर विश्वास नहीं रखते हैं। कितने लोग कहते हैं कि ये सब ढोंग है, मंदिर में दान क्यों करना, मंदिर में दूध क्यों चढ़ाना। बहुत सारे लोग हैं कि वो अंधविश्वास पे रहते हैं। तो देखिए, हमारे दिए हुए दान का वो सदुपयोग कर रहे हैं या दुरुपयोग कर रहे हैं, हमें उस पर ध्यान नहीं देना है। अपनी कमाई में से कुछ हिस्सा हमें दान करना है। लेकिन बहुत सारे लोग हैं कि वो अपना ओवर स्मार्ट बहुत ज़्यादा बनते हैं, उनके पास में तो बेईमानी करके धन तो इकट्ठा कर लिए हैं, लेकिन ऐसे लोगों के पास में अगर वो बेईमानी से धन भी इकट्ठा कर लिए हैं तो उनके पास में कभी लक्ष्मी नहीं टिकेगी, क्योंकि वो बेईमानी का धन है और वो भी उसमें से कुछ हिस्सा दान भी नहीं कर रहे हैं, तो भी उसके पास में लक्ष्मी नहीं टिकेगी। इसलिए आपके पास में जितना ही भगवान का दिया हुआ है उसमें से कुछ हिस्सा दान जरूर कीजिएगा, ठीक है, तब आपके पास में लक्ष्मी रहेगी। अगर आपके घर में लक्ष्मी हमेशा रखना चाहते हैं तो दान उपदान कीजिए, दरवाजे पे आए हुए अतिथि का सत्कार कीजिए, पशु पक्षी अगर घर के आसपास में है तो उन्हें दाना डालिए। लेकिन अगर हम ऐसे करते हैं तो हमारे घर में सदैव लक्ष्मी बनी रहती है। अब ये नहीं कि हम कर कर झरझर कोई भी आ रहा है दरवाजे पे से उसको भगा दे रहे हैं, ऐसे हमें नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो इस बात का हमें ध्यान रखना चाहिए। और चौथा नियम है, जो लोग सोच समझकर पैसा खर्च करते हैं, फिजूल का खर्च नहीं करते हैं, पैसा का अहमियत को समझते हैं, क्योंकि अगर आपके पास में पैसा है तो देखिए, अगर किसी भी प्रकार की कोई भी परिस्थिति हो तो पैसा ऐसी चीज़ है ना जो हमको निकाल देगा। लेकिन अगर आपके पास में पैसा नहीं है, आप पैसा की कदर नहीं कर रहे हैं, तो आपको वो डुबा भी सकती है। इसलिए हमें पैसा को बहुत ज़्यादा सोच समझ करके खर्च करनी चाहिए। अब कितने लोग बोलते हैं क्या हम भगवान के पास में पैसा लेकर के कोई थोड़ी ना जाएगा। तो देखिए, पैसा अगर आपके पास में है तो कोई ऊपर लेकर के नहीं जाएगा, लेकिन पैसा है तो वो कभी आपको नीचे भी गिरने नहीं देगा। इस बात का हमें ध्यान रखना है। इसलिए हमें सोच समझ करके खर्च करना है। उनके ऊपर सदैव लक्ष्मी वास करती है जो लोग सोच समझ के खर्चा करते हैं। और कितने लोग हैं जो पैसा आया तो खूब वाह वाह करके खर्च कर लेंगे, दूसरे के दिखावा के लिए जीते हैं, दूसरे को नीचे दिखाने के लिए वो लोग कार्य करते हैं। तो हमें ऐसी गलती नहीं करनी चाहिए। दूसरा क्या, हमारा खर्च चला रहा है, जो हमारे पैसा हाथ में है तो हम उसको दिखावे के लिए उसमें खर्च कर दें, तो ऐसी गलती आप लोग मत कीजिएगा। दूसरे के बहकावे में आ करके फिजूल का खर्च मत कीजिएगा। जो ही है उसमें से बचा करके, अगर आप दस हज़ार ही कमा रहे हैं तो कोशिश करें कि महीने का हज़ार रुपया हमें किसी भी तरह से बचा लेना है, क्योंकि बुरे परिस्थिति में पैसा अगर रहेगा तो ही हम रहेंगे, अगर पैसा नहीं है तो आज के दुनिया में कोई भी अपना नहीं है। इसलिए पैसा का हमेशा कदर करना चाहिए, पैसा हमेशा सोच समझ कर खर्चा करना चाहिए। तो इस बात का हमें ध्यान रखना चाहिए। अब चलिए अगला और आखिरी नियम जान लेते हैं। जो लोग समय का दुरुपयोग करते हैं उनके पास में लक्ष्मी माता कभी नहीं रुकती है, क्योंकि एक एक लोगों को देखिएगा, ना समय से उठना, ना समय से घर की साफ सफाई और ना ही समय पे खाना बनाना। तो बताइए ऐसे घरों में, ऐसे लोगों के पास में लक्ष्मी ना रहेगी? बिल्कुल नहीं रहेगी। अब कितने लोग हैं, एक तो लेट से उठेंगे और बिना नहाए धोआए किचन में तो प्रवेश कर जाते हैं। बच्चे को स्कूल जाना है तो बिना नहाए बिना कपड़ा चेंज किए ही किचन में चले जाते हैं। बच्चे के लिए नाश्ता बना करके दे देते हैं, घर फैमिली में खिला देते हैं सबको, और बर्तन वैसे ऐसे तैसे जहाँ लोग खाया है वहीं पे छोड़ देते हैं। ना तो किचन की साफ़ सफाई, बेसिन में बर्तन पड़ा है वैसा ही पड़ा है सारे दिन, जब मर्जी होगा तब धोआएगा और वैसे कर लेते हैं। और इधर किसी से बात करते हैं, उधर किसी से बात करते हैं, बिना मतलब का फ़ोन चलाते हैं, टीवी देखते हैं, अपना टाइम वेस्ट करते हैं। तो बताइए ऐसे लोगों के पास में लक्ष्मी रहेगी? कभी नहीं रहेगी। अगर आपके पास में ये आदत है तो आप आज ही छोड़ दीजिए, क्योंकि लक्ष्मी वहाँ वास करती है जहाँ साफ सफाई रहता है। और एक एक लोगों को देखिएगा कि मतलब उसमें हर चीज़ लक्ष्मी जैसा ही होता है, चाहे वो स्त्री हो या पुरुष हो। वो सुबह में भी जल्दी उठते हैं, अपना स्नान ध्यान करके साफ़ सफाई का भी केयर करते हैं, अपना समय से मतलब सारे कार्य भी कर लेते हैं और अपना थोड़ा सा रेस्ट भी करते हैं, क्योंकि ये नहीं कि हमें सारे दिन काम ही करना है। तो अगर हम सारे दिन काम नहीं कर सकते हैं तो सारे दिन हम रेस्ट भी तो नहीं कर सकते हैं ना। समय से अपना कार्य करें, समय से थोड़ा सा रेस्ट भी कर लें, क्योंकि शरीर का आराम देना भी हमारा स्वास्थ्य सही है तभी सब कुछ सही है। तो अपने शरीर के लिए भी थोड़ा सा टाइम निकालें और समय से वो लोग अपना सारा कार्य कर लेते हैं। तो चाहे वो स्त्री हो या पुरुष हो, एक एक आदमी का स्वभाव मतलब लक्ष्मी जैसा होता ही है। तो वैसे लोगों के पास में लक्ष्मी रहती है, ना कि जो समय का दुरुपयोग करते हैं, कुछ चीज़ का टाइम टेबल नहीं है, तो उनके पास में लक्ष्मी तो कभी आती ही नहीं है। वो तो आएगी और दरवाजे से उल्टा पैर ही चली जाएगी। लेकिन जो लोग हर चीज़ का केयर करते हैं उनके पास में सदैव लक्ष्मी का वास रहता है। इसलिए हमें साफ़ सफाई पर समय का हमें दुरुपयोग नहीं करना चाहिए, हमेशा समय का सदुपयोग करना चाहिए। पैसा हमें सोच समझ कर खर्च करना चाहिए। तो ऐसे लोगों के पास में लक्ष्मी हमेशा रहती है। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही उपयोगी होगा। तो कैसा लगा ये वीडियो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे वीडियो का नया नोटिफिकेशन आप सभी के पास में सबसे पहले पहुंचे। और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से मुझे बहुत ही मोटिवेट मिलता है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, ताकि हर कोई अपनी ये बुराई आज से ही छोड़ दे और जो इसमें अच्छाई है वो ग्रहण करे, क्योंकि हर किसी के पास में अभी का डेट में पैसा होना बहुत ज़रूरी है। तो ये वीडियो मेरा यहीं तक का था। तो कैसा लगा वीडियो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलती हूँ अगले वीडियो में किसी नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार।